Students lesson 18 being polite आपके लिए अवेलेबल है, तो प्लीज़ लास्ट तक बनी रहिएगा और वीडियो को स्किप मत कीजिएगा क्योंकि इसी के थ्रू आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। Alright students and learners, so let's get started. Part A में आपका है polite words and phrases. So यहाँ पे आपको पोलाइट वर्ड्स दिए जा रहे हैं, फ्रेजेस दिए जा रहे हैं, ताकि आप इनको यूज़ करके डे टू डे लाइफ में आपकी English को और ज़्यादा पोलाइट वे में यूज़ कर सके, देन कॉन्फिडेंट बिल्ड कर सके। बहुत काफ़ी सारे फ्रेजेस होते हैं, इस पे भी मैंने प्रीवियस लेसन में वीडियो बना रखी है बीइंग पोलाइट, अगर वो देखेंगे तो उसमें बहुत कुछ है। अब जो न्यू अपडेट आया है इसमें काफ़ी शॉर्ट कर दिया है, तो वो वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा, उसकी लिंक मैं शेयर करूँगी। ऑलराइट, इसके साथ। Okay, so let's get started. So first आपका देखिए वर्ड दिए गए हैं यहाँ पे, uh, uh, ये तो सारे वर्ड हमें आते ही हैं students and learners. Okay, so इनको यूज़ कर सकते हैं। देखिए please, thank you, you are welcome, sorry, pardon me and excuse me, ये, ये सब आपके इनके कैसे यूजेस हैं, देखिए ये भी यहाँ राइट डाउन है। व्हेन आस्किंग और रिक्वेस्टिंग, तो उसके लिए हमें प्लीज़ का यूज़ करना है। When I getting something, thank you. Okay, when someone thanks me, so you are welcome. And when I make a mistake, sneeze, uh, below my nose and cough, so sorry, pardon me. And when I need to get someone's attention, excuse me. Okay, and example है please help me, thank you for the gift, thank you for the help. Okay, and pad, uh, इसमें कुछ नहीं आएगा आपका students learner. And sorry I came late, या जो भी आपसे मिस्टेक हुई है, कुछ भी हुआ है तो उसके लिए। एंड जैसे आ, आप किसी से बात कर रहे हैं इन फ़ोन पे और अगर आपको कुछ सुनाई नहीं दिया तो आप कैसे थे, pardon me, pardon me, I can't hear you, ये बोलने की जरूरत नहीं। आप अगर English में ये भी बोलेंगे ना पैडन मी, तो उसको समझ आ जाएगा कि आपने जो भी वो बात कर रहे थे उसने सुना नहीं है, तो वो फिर से रिपीट करेगा। ओके, सो ये भी एक हेल्पफुल है, आपको एग्जाम्पल के तौर पे बताया मैंने। And excuse me, I want to say something. Alright, so ऐसे ही आप यूज़ कर सकते हैं वर्ड। एंड इससे रिलेटेड मैं कुछ लिंक शेयर करूँगी, तो प्लीज़ चेकआउट ज़रूर कर लीजिएगा और मेरी प्रीवियस वीडियो को भी ज़रूर देखिएगा, उसमें बहुत कुछ है। ऑलराइट, उसमें आप सीखेंगे ही कुछ ना कुछ। ओके, चलिए आगे देखते हैं पार्ट बी में क्या है। ओके students learner, पार्ट बी में आपका है create a role play for one of the scenario giving below. Okay, 1 to 10 है। ओके, फर्स्ट मैं आपको रीड करके बता देती हूँ। Your grandmother gives you a watch for your birthday. So आपको अपने अकॉर्डिंगली इसको क्रिएट करना है। कोशिश करूँगी कि मैं इसमें से वन टू सिनेरियो आपके लिए कम आपके लिए कंप्लीट करके लिंक के साथ शेयर करूँ, तो ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा। ओके, सो देखिए किसी टूल के साथ आप मत कीजिए, आप आजकल बहुत चीज़ें आ चुकी हैं। आपको देखो हमें सीखना है, हमें सीखना है तो हमें खुद से राइट डाउन करना होगा। सो अपने अकॉर्डिंगली कीजिएगा, शॉर्टकट मत कीजिएगा, क्योंकि आजकल बहुत सारे शॉर्टकट, क्योंकि वीडियो जो वीडियोस क्रिएट करें उनके लिए देखो जो सिखा रहा है वो आपको सिखाने के लिए यूज़ कर सकता है, बट अगर आपको खुद से अपने आप को ग्रो करना है तो प्लीज़ किसी टूल का यूज़, हाँ कुछ ऐसे टूल यूज़ कीजिए जो आपको हेल्प कर सके, बट शॉर्टकट मत क्रिएट कीजिएगा, क्योंकि वर्क प्लेस पे ये चीज़ आपको काम नहीं आएगी, क्योंकि बहुत सारे टूल्स आ गए हैं, सॉफ्टवेयर एंड ऐप्स। सो अपने अकॉर्डिंगली, क्योंकि जब भी आप एग्ज़ाम देने जाओगे स्कूल कॉलेजेस में, वहाँ आपको टूल्स काम नहीं आएंगे, आपकी हैंड राइटिंग, आपका ब्रेन ही काम आएगा। तो please use your brain. Alright, so one to ten scenarios हैं, प्लीज़ इसको अपने अकॉर्डिंगली प्रिपेयर कीजिएगा। ऑलराइट, चलिए आगे देखते हैं क्या students and learners. Students and learners, lesson 18 part B या सी कह लीजिए, क्योंकि इसमें देखिए पहले हमने पार्ट बी ऑलरेडी करा है, तो ये पार्ट सी होगा। आ, आप प्लीज़ अपने फैसिलिटेटर से पूछ लीजिएगा ये चीज़, क्योंकि बुक क्या में ये रॉन्ग दिया गया है, क्या चीज़ है, पर आपको एक्सप्लेन करना है तो ज़रूरी है। सो यहाँ पे देखिए ऑनलाइन सर्च के लिए आपको कुछ वन टू टेन क्वेश्चन दिए गए हैं, जिनके आपको आंसर ऑनलाइन आपको सर्च करना है। किस पे कर सकते हो? यूट्यूब पे कर सकते हो, गूगल पे कर सकते हो, और विकीपीडिया पे कर सकते हो। ओके, सो ब्राउज़र पे जाके आपको ये सारी चीज़ों के आंसर सब कुछ मोस्टली मिल जाते हैं, क्योंकि आपको सिखाने के लिए मैं भी ऐसे ही काम करती हूँ, तो आपको जाके सर्च करना है ये खुद से, ठीक है। मैं थोड़ा आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दूंगी, सर्च करके दिखा दूंगी, तो आपको समझ आ जाएगा। ओके, सो इसमें से मैं, मैं अपने अकॉर्डिंगली सेलेक्ट करूंगी। Okay, 1 2 3, okay, number of the tigers in the world, मैं इसमें से ये सेलेक्ट करके आपके लिए सर्च करके आपको शो करने की कोशिश करती हूँ। ओके, तो let's get started. Students देखिए ऐसे ही आपको सर्च करना है, मैं राइट डाउन कर रही हूँ, number of the tiger in the world. Okay, अभी आपके सामने रिजल्ट शो होगा। ओके, सो वेट फॉर, ये देखिए आपके सामने रिजल्ट है जो शो कर रहा है three thousand one hundred sixty seven. हाँ, ओके, सो मैंने आपको ये सर्च करके दिखाया, तो आप ऐसे ही अपने अकॉर्डिंगली कुछ भी सर्च करके फैसिलिटेटर को शो कर सकते हो, शॉर्ट स्क्रीन ले सकते हो, फोटो क्लिक कर सकते हो, देन राइट डाउन कर सकते हो। Right, bye students learner. So I hope आपको ये इंफॉर्मेशन यूज़फुल लगेगी। ओके, सो मैंने कुछ एग्जांपल आपके साथ शेयर किए और, और मैं कुछ लिंक शेयर करूँगी लर्निंग से रिलेटेड। ओके, जो, अ, आपको डायलॉग्स लिखने उसमें से एक आपके लिए तैयार करूँगी। सो प्लीज़ आप उसको चेकआउट कर लीजिएगा, उसकी अकॉर्डिंगली आप प्रैक्टिस कर लीजिएगा। Okay, so please one more thing, जो न्यू students हैं ना वो like and share and subscribe जल्दी नहीं कर रहे हैं। ओके, मेरे पुराने जो students थे, learners थे, वो लाइक भी करते थे, subscribe भी करते थे। ओके, प्लीज़ आप भी उनके जैसे बनिए ना, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, subscribe कीजिए। ओके, तब तक के लिए tata, bye bye, next video में मिलेंगे।